दोस्तों, टेक्निकल एरर की वजह से इस वीडियो में बीच में से ऑडियो मिसिंग हो गया था, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूं। अभी पूरा ऑडियो के साथ दोबारा से इस वीडियो को अपलोड किया है, तो इस वीडियो में जितने बाकी फैक्ट्स हैं आप देख सकते हैं। दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखें तो Disability Element में चाहे वो इनवैलिड का हो या सर्विस पेंशन का हो, Disability Element में लगभग तीन हज़ार रुपये तक की भी पर मंथ में
जिनकी बढ़ोतरी हुई है, जिन लोगों का पेंशन बढ़ने वाला है, उनका कितना बढ़ोतरी, बढ़ा हुआ पेंशन उनको उनको कितना मिलेगा। आपको जो मैंने कैलकुलेशन करके निकाला है, जो एरियर का पूरा खाका, पूरा टेबल बनाया है, बिल्कुल सटीक और एक्यूरेट टेबल बनाया है, उसको मैं दिखाता हूं। आप एक साल सर्विस वाले हैं, चाहे आप बत्तीस तैंतीस साल सर्विस वाले हैं, चाहे आप फैमिली पेंशनर हैं, चाहे आप Disability Element लेने वाले पेंशनर हैं, चाहे आप सर्विस Element ले रहे हैं, कोई भी Element ले रहे हैं, किसी भी रैंक के हैं, किसी भी लेंथ ऑफ सर्विस के हैं, सभी का कैलकुलेशन OROP का आपको हर मंथ कितना बढ़ेगा, आपको टोटल एरियर कितना मिलेगा। और
नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। जैसे कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी तरह से वन रैंक वन पेंशन का जो सेकंड रिवीजन आया है उसके भी दो पहलू हैं दोस्तों। इसमें बहुत सारी विसंगतियां हैं, बहुत सारे रैंक्स इसके दायरे से बाहर हो गए। स्पेशली जो जेसीओज हैं, पुराने जो पेंशनर्स हैं, वो लोग इसके दायरे से बाहर हो गए और जो ऑलरेडी एवरेज पेंशन से ऊपर जिनका पेंशन बैठ गया है वो भी इस दायरे से बाहर हो गए। लेकिन साथ ही साथ इस बात को भी हम नहीं नकार सकते कि बढ़ोतरी भी हुई है और बहुत सारे लोगों की बढ़ोतरी हुई है। स्पेशली जो एक्स ग्रुप वाले हैं और उसमें भी स्पेशल कैटेगरी जो 2016 के बाद वाले एक्स ग्रुप जिसको एक अलग कैटेगरी करके इसमें दिखाया गया है, उसमें बढ़ोतरी ज्यादा हुई है दोस्तों। और साथ ही साथ सिपाही, नायक, हवलदार या ऑनररी नायब सूबेदार तक थोड़े हद तक कुछ लोगों की बढ़ोतरी हुई है और फैमिली पेंशनर्स में भी, Disability Element में भी, इनवैलिड पेंशन में भी कुछ हद तक बढ़ोतरियां हुई हैं। तो विसंगतियों को दिखाने के साथ साथ जिनकी बढ़ोतरी हुई है, जिन लोगों का पेंशन बढ़ने वाला है, उनका कितना बढ़ोतरी, बढ़ा हुआ पेंशन उनको, उनको कितना मिलेगा और साथ ही साथ उनको कितना एरियर मिलेगा, ये बताना, इसकी जानकारी आप सब तक सटीक पहुंचाना भी मेरी जिम्मेवारी है, जिसको निभाने के लिए इस वीडियो में आया हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं इनवैलिड पेंशन, जो इनवैलिड आउट हो जाते हैं, जो रिक्रूट्स होते हैं, चाहे छह महीने की सर्विस हो, चाहे चौदह, साढ़े चौदह साल, पंद्रह साल की सर्विस हो, जो इनवैलिड आउट हो जाते हैं और साथ ही साथ जो डिसेबिलिटी पेंशन का Disability Element ले रहे हैं, तो Disability Element और साथ ही साथ इनवैलिड पेंशन के बारे में इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़े दोस्तों, SainikPathshala चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, इसका हिस्सा बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, ज्यादा समय ना गवाते हुए आपको जो मैंने कैलकुलेशन करके निकाला है, जो एरियर का पूरा खाका, पूरा टेबल बनाया है, बिल्कुल सटीक और एक्यूरेट टेबल बनाया है, उसको मैं दिखाता हूं। चलिए पहले उसको देख लेते हैं।
दोस्तों डिसेबिलिटी पेंशन का डिसेबिलिटी Element के लिए जो एरियर कैलकुलेशन का कंडीशन है वो सेम है। इस कैलकुलेशन में मिनिमम पेंशन को लिया गया है O R O P one into two point five seven factor से। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ोतरी को दिखाया गया है। आपका एक्चुअल बढ़ोतरी इससे अलग होगा और कम भी हो सकता है। और जुलाई 2019 से जून 2021 तक डीआर 17 परसेंट लिया गया है। जुलाई 2021 से दिसंबर 2021 तक डीआर 31 परसेंट लिया गया है। जनवरी 2022 से जून 2022 तक डीआर 34 परसेंट लिया गया है। जुलाई 2022 से दिसंबर 2022 तक डीआर 38 परसेंट लिया गया है। और एक्स ग्रुप में दो कैटेगरी है, जैसे कि टेबल्स में भी हैं दोस्तों, तो एक प्री सिक्सटीन और एक पोस्ट सिक्सटीन वाला कैटेगरी है। तो उसी हिसाब से यहाँ पर कैलकुलेशन भी अलग अलग मैंने किया है, जो आप आगे देखेंगे। अब ये अगला देखिए दोस्तों, इसमें आपको आर्मी, एयरफोर्स और नेवी में अलग अलग रैंक का इस हिसाब से देखना पड़ेगा। आप नेवी या एयरफोर्स में हैं तो आर्मी के इन रैंक्स के साथ अपना इक्विवेलेंट वाला रैंक जो है आपको कंपेयर करना पड़ेगा। ये वाला एयरफोर्स के लिए और ये वाला अगला जो है ये नेवी के लिए। तो उसी हिसाब से आपको टेबल के अंदर अपना रैंक को कंपेयर करके समझना पड़ेगा कि आप, आप अगर हवलदार हैं तो आपको सर्जेंट का या पीटी ऑफिसर का देखना पड़ेगा, उस हिसाब से आपको कंपेयर करना पड़ेगा। तो दोस्तों arrear calculation of disability element of disability pension, ये डिसेबिलिटी पेंशन का डिसेबिलिटी Element का वाई ग्रुप वाला कैलकुलेशन है दोस्तों। देखिए आप, जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं, ये जो है ये O R O P one के हिसाब से हंड्रेड परसेंट डिसेबिलिटी इतना था, हंड्रेड परसेंट डिसेबिलिटी जो O R O P two का टेबल इतना है, और हंड्रेड परसेंट डिसेबिलिटी के हिसाब से हर मंथ में बढ़ोतरी कितनी हुई, ये वाला ये कॉलम है, और पचहत्तर परसेंट में वो बढ़ोतरी ये, और पचास परसेंट में वो बढ़ोतरी ये। उसके बाद आपको एरियर टोटल कैसे मिलेगा, हंड्रेड परसेंट है तो इतना, पचहत्तर परसेंट है तो इतना, और पचास परसेंट है तो इतना। आगे आप रैंक वाइज इस चीज़ को आप देख सकते हैं, जैसे आप रैंक हैं, रैंक के हिसाब से सिपाही, नायक, इस तरीके से आप हवलदार का ये लाइन देखिए, ना ऑनरेरी नायब सूबेदार का ये लाइन देखिए, इस हिसाब से आपको लाइन वाइज अलग अलग देखना पड़ेगा। अब रैंक के हिसाब से जो आगे लाइन है उसमें जो पुराना पेंशन नया पेंशन हंड्रेड परसेंट के हिसाब से है। आगे मैंने पचहत्तर परसेंट पचास परसेंट का भी कैलकुलेशन किया है। जैसे कि आप ये देखिए, ये वाला जो है हर मंथ हर मंथ का बढ़ोतरी है, ये वाला है सत्तर, पहले हंड्रेड परसेंट फिर पचहत्तर फिर पचास परसेंट, और ये वाला हंड्रेड परसेंट के हिसाब से एरियर, ये पूरा कॉलम जो है एरियर वाला है, ये पचहत्तर परसेंट के हिसाब से एरियर है। आपका डिसेबिलिटी जितना है उस हिसाब से आपको जो है ये फिगर लेना है। आप इसका पूरा डाटा स्क्रीनशॉट लेके भी एक बार समझ सकते हैं, या तो वीडियो को पॉज करके भी इसको समझ सकते हैं। ये अगला है दोस्तों, अगला देखिए arrear calculation of disability element of disability pension X group pre sixteen, या कि यानी कि एक्स ग्रुप के दो, दो भाग हैं आप देख पा रहे हैं, प्री सिक्सटीन और पोस्ट सिक्सटीन। ये देखिए सिपाही, नायक, हवलदार, सूबेदार और सूबेदार थर्टी ईयर्स वाला। तो इसमें जो है ये पुराना जो डिसेबिलिटी पेंशन है हंड्रेड परसेंट हिसाब से, ये हंड्रेड परसेंट के हिसाब से नया O R O P two का डिसेबिलिटी पेंशन और डिसेबिलिटी पेंशन हंड्रेड परसेंट के हिसाब से कितना बढ़ोतरी होगा, पचहत्तर परसेंट के हिसाब से कितना बढ़ोतरी होगा पर मंथ, और पचास परसेंट के हिसाब से पर मंथ कितना बढ़ोतरी होगा, और हंड्रेड परसेंट, पचहत्तर परसेंट और पचास परसेंट के हिसाब से आपका एरियर कितना बनेगा, उसका पूरा ब्यौरा इसमें आपको मिल जाएगा। दोस्तों आप वीडियो को पॉज कीजिए या इसका स्क्रीनशॉट लेकर के एक बार आप इसको समझ सकते हैं। अगला जो टेबल है दोस्तों देखिए, arrear calculation of disability element of disability pension X group post 16, जो कि सबसे फायदेमंद रैंक कैटेगरी ये रहा है दोस्तों O R O P two में। अब देखिए ये रहा आपका रैंक वाला चार्ट, सिपाही, नायक, हवलदार, नायब सूबेदार, सूबेदार 28 साल, सूबेदार 30 साल। आगे जो है पुराना पेंशन, ये वाला कॉलम जो है पुराना पेंशन 100% के हिसाब से, नया pension O R, O R O P two का 100% के हिसाब से, फिर नए पेंशन और पुराने पेंशन में कितनी बढ़ोतरी हुई, 100% में कितनी हुई, 75% में कितनी हुई और 50% में कितनी हुई, ये पूरा कॉलम है। और आपको एरियर कितना 100% के हिसाब से कितना एरियर मिलेगा, 75% के हिसाब से कितना में एरियर मिलेगा और 50% के हिसाब से कितना एरियर मिलेगा, ये पूरा इस टेबल में है। आप इस टेबल को पॉज कीजिए या तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और पूरा अपना रैंक के हिसाब से आप देखिए। ये एक्स ग्रुप पोस्ट 2016 का है दोस्तों, इसमें आंकड़ा भी ज़्यादा है और बढ़ोतरी भी ज़्यादा है। आप इसको देख करके वाई ग्रुप वाले अपना ना समझ के बैठें, क्योंकि इसमें थोड़ा सा बढ़ोतरी ज़्यादा हुआ है। आप इसको पॉज कीजिए और समझिए। अब देखिए दोस्तों एरियर कैलकुलेशन <clears throat> अगला जो है ये arrear calculation of invalid out service element, यानी कि जितने भी लोग इनवैलिड आउट हुए हैं, चाहे वो रिक्रूट हैं चाहे जो भी हैं, पाँच छः महीने से लेकर पंद्रह साल सर्विस तक का मैंने लिया इसमें इनवैलिड आउट केसेस का और उनका सर्विस Element, क्योंकि इनवैलिड आउट केसेस में सर्विस Element, Disability Element दोनों भी हो सकता है या सिर्फ एक भी हो सकता है। ये सर्विस Element वाला जो है कैलकुलेशन है वाई ग्रुप का सिपाही का, मैंने सिपाही का ही लिया है, लगभग इनवैलिड आउट सिपाही के ही केस होते हैं। तो जीरो से लेकर पंद्रह पॉइंट फाइव से लेकर पंद्रह साल तक का मिनिमम पेंशन, OROP का पेंशन, उसके बाद पर मंथ में कितनी बढ़ोतरी, टोटल एरियर कितना और एरियर का इंस्टॉलमेंट कितना आपको मिलेगा। इस वीडियो को पॉज कीजिए या इसका स्क्रीनशॉट लेके आप तफ्तीश से समझिए। ये इनवैलिड आउट वालों का सर्विस Element है वाई ग्रुप का सिपाही का दोस्तों। तो इसको आप अच्छे से समझने के लिए आप पॉज कीजिएगा या वीडियो का स्क्रीनशॉट लीजिएगा। ये देखिए दोस्तों, arrear calculation of invalid out service element X group pre sixteen, वही सेम चीज़ है, इनवैलिड आउट वालों का एक्स ग्रुप वालों का प्री सिक्सटीन वालों का कैलकुलेशन है। इसमें आपको समझना है, है कि आपका लेंथ ऑफ सर्विस कितना है। ये सिपाही का है दोस्तों, सारे सारे में मैंने सिपाही का ही लिया है इनवैलिड आउट का कैलकुलेशन के लिए, क्योंकि लगभग सिपाही होते हैं। ये रहा लेंथ ऑफ सर्विस, छः महीने से लेकर आगे पंद्रह साल तक का मैंने लिया है। उसी हिसाब से आगे मिनिमम पेंशन यानी कि पुराना पेंशन कितना है, नया pension O R O P two के हिसाब से कितना बना है, पर मंथ में कितनी बढ़ोतरी हुई है इनवैलिड पेंशन में, और टोटल एरियर उसका कितना बना है, और एरियर चार मुश्तों में मिलेगा तो पहला मुश्त आपको कितना मिल जाएगा। ये हो गया दोस्तों ग्रुप एक्स का सिपाही का प्री सिक्सटीन वालों का इनवैलिड पेंशन का सर्विस Element. आगे दोस्तों आप देखिए arrear calculation of invalid out service element of group एक्स सिपाही पोस्ट 16, ये सबसे ज़्यादा फायदा लेने वाला रैंक कैटेगरी है दोस्तों। पोस्ट 16 जिसका कि बासठ सौ रुपया ग्रुप पे था, ये पोस्ट 16 का इनवैलिड आउट वालों का सिपाही का सर्विस पेंशन, ये लेंथ ऑफ सर्विस, ये पुराना पेंशन, ये नया pension O R O P two का, ये पर मंथ इंक्रीज, ये टोटल एरियर और ये पहले मुफ्त का एरियर। वीडियो को पॉज कीजिए या स्क्रीनशॉट लेके इसको ठीक से समझिएगा। अगला दोस्तों एरियर ऑफ डिसेबिलिटी Element, क्योंकि जो इनवैलिड आउट पेंशन होता है उसमें डिसेबिलिटी भी मिलता है लोगों को, किसी किसी को Disability Element, किसी किसी को सर्विस Element, किसी को दोनों मिलता है। तो इसमें अभी आप ये Disability Element देखिए, वाई ग्रुप का सिपाही का, वाई ग्रुप का सिपाही का Disability Element है। ये देखिए लेंथ ऑफ सर्विस है, आगे अपना लेंथ ऑफ सर्विस के हिसाब से आप देखिए पुराना पेंशन, ये OROP-2 के हिसाब से नया पेंशन, और 100% डिसेबिलिटी है तो कितना, कितना रुपए की बढ़ोतरी पर मंथ में हुआ है, 75% है तो कितना रुपए की बढ़ोतरी पर मंथ हुआ है, 50% है तो कितना रुपए की बढ़ोतरी पर मंथ हुआ है। आगे टोटल एरियर जो आपको मिलना है 100% के हिसाब से कितना एरियर मिलेगा ये कॉलम में है, 75% के हिसाब से आपको कितना एरियर मिलेगा वो ये कॉलम में है, और 50% के हिसाब से आपको कितना एरियर मिलेगा ये इस कॉलम में है दोस्तों। तो इसको आप पॉज करके या स्क्रीनशॉट लेके अपना लेंथ ऑफ सर्विस के हिसाब से समझिएगा। ये एक्स ग्रुप का सिपाही का प्री 2016 वाले एक्स ग्रुप का इनवैलिड आउट का Disability Element है, समझिएगा दोस्तों। ये सिपाही का है, एक्स ग्रुप का है, प्री 2016 का इनवैलिड आउट का Disability Element है। ये रहा आपका लेंथ ऑफ सर्विस, ये रहा मिनिमम यानी कि पुराना पेंशन, ये रहा OROP-2 का पेंशन। 100% में पर मंथ बढ़ोतरी इतना होगा, 75% में इतना होगा, 50% में इतना बढ़ोतरी होगा और 100% में एरियर जो है आपका बढ़ा हुआ इतना मिलेगा, 75% में इतना एरियर मिलेगा और 50% में आपको इतना एरियर मिलेगा। इसको समझने के लिए अपना लेंथ ऑफ सर्विस देखने के लिए आपको वीडियो या तो पॉज करना पड़ेगा या तो स्क्रीनशॉट लेके समझना पड़ेगा। अब ये रहा दोस्तों arrear calculation of invalid out disability element ex group सिपाही पोस्ट 16, 2016 के बाद वाले जितने एक्स ग्रुप के थे उनका Disability Element इनवैलिड आउट वालों का सिपाही का, जो कि पोस्ट 16 का सिपाही है। और इसमें आप देखिए दोस्तों ये भी वही है जो सबसे ज़्यादा फायदा वाला कैटेगरी, ये लेंथ ऑफ सर्विस है, ये पुराना पेंशन है OROP 1 के टाइम का, ये OROP-2 का पेंशन है, ये 100% में कितना पर मंथ बढ़ोतरी, ये 75% में कितना पर मंथ बढ़ोतरी हुआ, 50% के हिसाब से पर मंथ बढ़ोतरी, बढ़ोतरी। और ये टोटल एरियर दोस्तों 100% में कितना टोटल एरियर, 75% में कितना एरियर टोटल, और 50% डिसेबिलिटी है आपका तो कितना एरियर होगा। अपना लेंथ ऑफ सर्विस और डिसेबिलिटी परसेंटेज के हिसाब से समझने के लिए वीडियो को पॉज करके आप समझिएगा दोस्तों।
तो दोस्तों अभी आप सब समझ गए होंगे कि Disability Element आपको कितना मिलने वाला है, कितना हर महीने बढ़ोतरी होने वाली है और आपका जो है इनवैलिड पेंशन भी आपको कितना मिलेगा, इनवैलिड पेंशन का सर्विस Element, Disability Element, सारा चीज आपने इस वीडियो में कैलकुलेशन, पूरा सटीक कैलकुलेशन आपका हर महीने का बढ़ोतरी और एरियर के बारे में जाना और एरियर के पहले मुफ्त में कितना मिलेगा वो भी जाना। साथ ही साथ मैं बता दूं दोस्तों कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको गवर्नमेंट का जो 20 जनवरी 2023 का अभी जो नोटिफिकेशन निकला जो कि जो 248 पेज का है और उसमें 121 टेबल शामिल हैं, उसका भी
लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिस लिंक को क्लिक करके आप उस लेटर को डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ अभी जो डाटा मैंने दिखाया आपको उसका पीडीएफ भी मैं आपको बना करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूंगा, आप उसको भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और अगला वीडियो जो है वो बड़ा स्पेशल वीडियो रहने वाला है दोस्तों, क्योंकि अगले वीडियो में मैं हर रैंक का, हर कैटेगरी का, हर ग्रुप का, चाहे आप एक साल सर्विस वाले हैं, चाहे आप बत्तीस तैंतीस साल सर्विस वाले हैं, चाहे आप फैमिली पेंशनर हैं, चाहे आप Disability Element लेने वाले पेंशनर हैं, चाहे आप सर्विस Element ले रहे हैं, कोई भी Element ले रहे हैं, किसी भी रैंक के हैं, किसी भी लेंथ ऑफ सर्विस के हैं, सभी का कैलकुलेशन OROP का आपको हर मंथ कितना बढ़ेगा, आपको टोटल एरियर कितना मिलेगा, और आपको अगर मुश्तों में एरियर मिलना है, अगर चार हिस्सों में मिलना है तो आपका पहला हिस्सा कितने का होगा, इसका पूरा खाका लेकर के मैं अगले वीडियो में आऊंगा। तो अगले वीडियो को मिस मत कीजिएगा, क्योंकि वो अगला जो वीडियो है वो स्पेशल रहने वाला है आप सबके लिए, जितने भी डिफेंस पेंशनर्स हैं, चाहे कोई भी हो, सभी को इंक्लूड करके, इवन उसमें ऑफिसर्स का भी कैलकुलेशन होगा दोस्तों। तो अगला वीडियो जो है ज़्यादा लंबा भी नहीं होगा, मैं शॉर्ट में एक ऐसा डाटा बना रहा हूं जिस डाटा को लेकर मैं अगले वीडियो में आऊंगा, तो अगले वीडियो में जरूर बने रहिएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, आगे और कोई जानकारीदायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेकर मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।